हेलो दोस्तो बजाज कमपनी की अपकमिंग बाइक बजाज ट्राइम को एक बार फिर से स्पॉट किया गया है और इस बार इस बाइक का इंजन स्पेसिफिकेशन भी फुली रिवील हो चुका है बजाज कमपनी बजाज Stryanfo bike को दो engine specifications के साथ launch करने वाली है इसके engine specifications के साथ features और सभी details को देखेंगे इस वीडियो में तो वीडियो को last तक जरूर देखें वैसे इस upcoming bike की looking और design की बात करें बजाज कमपनी ने इस bike के front section में हमें round shape headlamp, signal turn indicators और small size wind screen भी offer करी है और outer rear view mirrors भी देखने को मिल रहे हैं जो की हमें round shape में offer किया गया है और इस bike के mid section में हमें new design fuel tank offer किया गया है जिसमें rubber pad भी देखने को मिल रहे है और इसके साथ ही split seat और इसके body panels में black dot effects का use किया गया है और इसके rear section के अगर आणोग बात करते हैं तो rear section में हमें signal turn indicators nameplate के just side में देखने को मिल रहे हैं और इसके साथ ही tail light भी offer की गया है तो यह थे सभी basic features और अगर आणोग बात करते हैं इसके key features की तो बजाज company इसमें हमें semi digital instrument cluster offer कर सकती है जिसमें definitely हमें काफी सारे features भी देखने को मिल जाएंगे तो finally इसके बात करते हैं इस upcoming bike के engine specifications की बजाज company इसमें हमें दो engine specifications offer कर सकती है जिसमें से पहला engine option है 250cc का single cylinder liquid cooled engine upcoming बजाज ट्राइंफ बाइक 250cc के engine के साथ launch होने वाली है Indian two wheeler market में और इसका दूसरा engine option है 400cc का single cylinder liquid cooled engine इस engine options के साथ बजाज ट्राइंफ बाइक launch होने वाली है international market में और अगर हम बात करते हैं Indian market की तो Indian market में 250cc के segment की जो बाइक का demand हमें अभी अच्छा खासा देखने को मिल रहा है और इसी demand को देखते वे बजाज कंपनी 250cc के segment को launch कर रही है Indian market में और यह 250cc का engine generate करेगा 25 bhp का power और 30 newton meter का torque जो की definitely हमें इस बाइक पर best performance provide करेगा तो इसके बाद देखते हैं इस बाइक के hardware configurations को तो बजाज कंपनी इस upcoming bike में हमें alloy wheels offer करने वाली है और उसके साथ ही इस bike की breaking duty handle की जाएगी disc brake के दवारा इसके front और rear दोनों wheel में हमें disc brake offer किया जाएगा जो की definitely हमें best breaking duty provide करेंगे और इस bike की suspension duty भी handle की गई है front section में USD fork suspension के द्वारा और rear section में mono sock absorber suspension के द्वारा तो दोस्तो इन सभी features और specifications के साथ बजाज company की triumph bike जल्द ही launch होने वाली है इंडियार market में पर अभी तक इसकी launching date confirm नहीं हुई है दोस्तो उमीदिए कि आपको या video और information पसंद आए हो वीडियो को लाइक कर दिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि आपको आई सी ही अपडेट्स और information मिलती रहें तो थैंकि फर वाचिंग